हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है हमने डिफरेंट लेक्चर में ये पढ़ा था कि अलग-अलग स्टेट कितने तरह की होती है मैटर्स की। तीन स्टेट से आप फैमिलियर हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। इसके अलावा भी दो तरह की स्टेट और होती हैं, plasma and Bose Einstein condensation. उनके बारे में हमने डिटेल में बात की थी कि जब किसी गैस को हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराते हैं, यानी इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज करते हैं उसको, तो वो आयंस में कन्वर्ट हो जाती हैं। आयंस में कन्वर्ट होने के बाद उसकी जो स्टेट है वो चेंज हो जाती है और उस स्टेट को हम कह सकते हैं वो पूरी तरह से ना तो गैसियस फॉर्म होती, ना ही लिक्विड, ना ही सॉलिड, और वो अलग ही स्टेट बन जाती है जिसे प्लाज्मा स्टेट कहते हैं हम। उसके बाद हमने बोस आइंस्टाइन कंडेंसेशन की बात की थी। उसमें हमने कहा था कि अगर किसी गैस को या फिर किसी भी मैटर को हम अप्रोक्सीमेटली ज़ीरो डिग्री सेल्सियस या ज़ीरो डिग्री केल्विन पर चेंज कर देते हैं तो रिज़ल्ट में हमें मिलता है एक अलग ही स्टेट, जिस स्टेट में क्लस्टर बन जाते हैं एटम्स के, और वो एटम्स मिलकर के एक कॉम्पैक्ट स्टेट बनाते हैं या फिर कह सकते हो एक नई तरह की स्ट्रक्चर बनाते हैं जिन्हें आ, हम कह सकते हैं वो होगी हमारे पास फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर। उसकी कैरेक्टरिस्टिक बाकी स्टेट से अलग होंगी। अब हम बेसिक की बात करते हैं। बेसिकली हम तीन स्टेट की बात करेंगे और उन स्टेट को किस तरह से चेंज किया जा सकता है एक दूसरे से, उनकी बात होगी। यहाँ पर फोर स्टेट को आप देख पा रहे हो, change of state of matter. यहाँ पर हम स्टेट ऑफ मैटर को चेंज करने की बात करेंगे, यानी किस तरह से टेम्परेचर और प्रेशर को अप्लाई करने के बाद हम यहाँ पर उनको एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज कर सकते हैं। इस डायग्राम में एक फ्लो चार्ट बनाया गया है और उस फ्लो चार्ट में हम देख सकते हैं बड़ी आसानी से, सबसे ऊपर जो स्ट्रक्चर दिखाया गया है उसके नीचे रिप्रेजेंटेशन है सॉलिड की। लेफ्ट साइड में जो दिखाया गया है वो लिक्विड को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक गैसेस को। यहाँ पर जो गोल आपको स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ये एटॉमिक स्ट्रक्चर है। सॉलिड के केस में ये वेल डिफाइंड है और बिल्कुल एक दूसरे से सटे हुए हैं। लिक्विड के केस में ये वेल डिफाइंड नहीं है, इनमें थोड़ा सा क्या हो गया है, गैप हो गया है इनके बीच में। गैसेस स्टेट में बिल्कुल ही नहीं है, बिल्कुल ही अलग-अलग है ये सारे के सारे स्टेट, मतलब एटम्स एक दूसरे से बिल्कुल दूर-दूर हैं। अब हम इनके ऊपर रिजल्ट देखते हैं कि टेम्परेचर अप्लाई करने से क्या होगा।
जैसे सबसे पहले यहाँ पर सॉलिड से एक एरो राइट साइड नीचे की तरफ आ रहा है, यानी मेल्टिंग प्रोसेस दिखाई गई है। मेल्टिंग का मतलब होता है सॉलिड को जब हम हीट प्रोवाइड कराते हैं, टेम्परेचर इसका बढ़ाते हैं, तो ये एटॉमिक स्ट्रक्चर इसका बिगड़ जाता है, ये पार्टिकल एक दूसरे से दूर जाने लगते हैं और ऐसा करने से फिर क्या होगा, इसकी स्ट्रक्चर लिक्विड स्ट्रक्चर से मैच हो जाएगी, यानी पार्टिकल दूर हो जाएँगे, उनके बीच में जो गैप है वो कम हो जाएगा, बढ़ जाएगा वो गैप, और उससे रिजल्ट में हमें लिक्विड स्टेट मिलेगी। इस प्रोसेस को हम मेल्टिंग कहते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, हमने सॉलिड को टेम्परेचर प्रोवाइड कराया, उससे उसकी स्ट्रक्चर बिगड़ी और लिक्विड बन गया वो। इसका रिवर्स भी किया जा सकता है। मान लीजिए हमारे पास कोई लिक्विड है, उसको हम टेम्परेचर कम कर दें उसका, तो वो सॉलिड में कन्वर्ट हो सकता है। ऐसे ही अगर मैं बात करूँ लिक्विड से गैसेस में चेंज करने की प्रोसेस की, तो लिक्विड को जब गर्म किया जाता है और ज़्यादा हीटिंग दी जाती है तो वो बॉइलिंग प्रोसेस होती है वहाँ पे, यानी उसके पार्टिकल और भी दूर हो जाते हैं और इस तरह से गैसियस फॉर्म वहाँ पर जनरेट हो जाती है। अब रिवर्स भी किया जा सकता है, किसी भी गैस को लिक्विड में कन्वर्ट किया जा सकता है। इसे हम कंडेंसेशन प्रोसेस कहते हैं, यानी गैसेस के ऊपर जो टेम्परेचर था उसको कम, यहाँ पर हमने कम कर दिया है और कम करने से उसके जो मॉलिक्यूल्स थे वो नज़दीक आने लग जाएँगे और लिक्विड फॉर्म बन जाएगी फिर। ऐसे ही सॉलिड से हम वेपर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट सॉलिड से गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, जैसे नेफ्थलीन एक ऐसा ही सब्सटेंस होता है। इसी तरह से बहुत सारे जो सब्सटेंस है जैसे कैम्फर है, ये सारे के सारे डायरेक्ट सॉलिड से लिक्विड, मतलब सॉलिड से गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। इंटरमीडिएट स्टेट इसमें नहीं आती, यानी सॉलिड को अगर हम डायरेक्ट गैसेस फॉर्म में चेंज करना चाहें तो वो प्रोसेस होगी सब्लिमेशन प्रोसेस। और ऐसे ही रिवर्स भी होगा इसका, गैस को अगर हम डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट करना चाहें तो वो बन जाएगा सॉलिडिफिकेशन। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड कुछ इसी तरह से यहाँ पर एक्शन शो करती है, डायरेक्ट वो सॉलिड बन जाती है, जिसे हम आइस कह सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड की।
तो इस तरह से हमने देखा कि जब हम सॉलिड को टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, यानी उसके पार्टिकल दूर दूर हो जाते हैं। ऐसे ही लिक्विड को टेम्परेचर प्रोवाइड कराएँ तो वो बॉयल हो जाता है और गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, यानी उसके पार्टिकल और भी दूर दूर हो जाते हैं। अब गैसेस को अगर हम टेम्परेचर इसका कम कर दें तो ये सॉलिड में कन्वर्ट हो जाती है बाय सॉलिडिफिकेशन मेथड। और अगर सॉलिड में हम टेम्परेचर को एकदम से हाई कर दें तो वो सब्लिमेशन शो कर सकता है और रिजल्ट में हमें गैसियस फॉर्म मिल सकती है। ऐसे ही गैस को अगर हमें लिक्विड बनाना हो तो कंडेंसेशन प्रोसेस होती है और लिक्विड को अगर हमें सॉलिड बनाना हो तो फ्रीजिंग प्रोसेस होती है। इस तरह से ये ग्राफ काम करता है और कल हम इनकी डेफिनेशंस पढ़ेंगे, ये क्या कहलाती हैं अलग अलग। ये अच्छे क्वेश्चन बनते हैं आपके सामने, सिक्स टाइप के क्वेश्चन जो हैं यहाँ पर रखे गए हैं। और आज का होमवर्क यही है आपका, आप इनमें से ये जो टर्म्स लिखी गई हैं अपने नोट्स से ही इनका मीनिंग समझेंगे और राइट करेंगे, यानी सिक्स पॉइंट आपने राइट करने हैं। Okay, all the best.